राहत इंदौरी साहब का एक शेर और मनीष कश्यप की एक विनती के साथ आज मैं बातचीत की शुरुआत करूंगा। राहत इंदौरी साहब का वो शेर तो आप लोगों को याद होगा ही, जो मैं अक्सर बोलता भी हूं कि लगेगी आग तो आएंगे कई घर जद में, यहां सिर्फ मेरा मकान थोड़ी है। याद करिए जब मनीष कश्यप पर पुलिस वाले लगातार प्रेशर बना रहे थे कि वो सरेंडर करें, और मनीष कश्यप सरेंडर करने के पहले आकर के और देश भर के पत्रकारों को हाथ जोड़ करके विनती कर रहे थे कि अब पत्रकारों को एकजुट हो जाना चाहिए और son of bihar Manish Kashyap का समर्थन कर देना चाहिए। देश में Facebook पर सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले और डिजिटल मीडिया में पूरे विश्व में डिजिटल मीडिया की एक क्रांति लाने वाले, डिजिटल क्रांति के पुरोधा मनीष कश्यप को देश की जितनी जनता के हाथ में एंड्रॉयड सेट मोबाइल है उन सबने देखा, लेकिन इन पत्रकारों ने नहीं देखा जिनको उनकी लड़ाई लड़नी थी। कोई अखबार वाला बन के साइड होता नजर आया तो कोई सैटेलाइट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सैटेलाइट चैनल या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वाला बन के साइड होता नजर आया। लेकिन आज हिंदी दिवस पर हिंदी पत्रकारिता को एक बड़ा झटका मारा गया है। अब वो क्या झटका है वो आगे मैं बात करूंगा, उसके पहले जान लीजिए कि सनातन धर्म राष्ट्रवाद की बात करने वाले मनीष कश्यप को पहले भी गैर भाजपाई दलों के द्वारा उनकी दुर्गति की जा चुकी है। बिहार की महागठबंधन सरकार ने उन पर न सिर्फ केस किया, ईओयू की छापेमारी, ईओयू की कार्रवाई की, उनके अकाउंट को फ्रीज किया, बल्कि महागठबंधन सरकार बिहार में केस दर्ज करती है और उसके बाद तमिलनाडु में बिहार के बेटे son of bihar Manish Kashyap पर एनएसए लगा दिया जाता है। जब इतना अत्याचार हो रहा था बिहार के एक सच्चे अच्छे राष्ट्रवादी सनातनी बिहारी ठेठ बिहारी अंदाज वाले हिंदुस्तानी पत्रकार के ऊपर, जो मुंह खोलने के पहले जय हिंद बोलना पसंद करता था, उसके साथ पत्रकारों की लॉबी नहीं आई। अब चौदह राष्ट्रवादी पत्रकारों के ऊपर गैर भाजपाइयों का एंटी मोदी गठबंधन वाली सरकार ने उनका बॉयकॉट किया है और इसमें सारे के सारे हिंदी पत्रकारिता करने वाले पत्रकार थे। यानी कहां हिंदी दिवस पर हिंदी को सम्मान मिलना चाहिए था, तो स्टालिन, ममता बनर्जी, आप लोग देख चुके हैं कि ये लोग हिंदी का कितना सम्मान करते हैं। उदयनिधि स्टालिन ने हिंदी के बारे में क्या कहा था ये आप लोगों को मालूम है। और अब स्टालिन, ममता बनर्जी और साउथ के अलग-अलग भाषा वाले राज्यों में राजनीति करने वाले लोगों ने जो कांग्रेस के साथ इंडिया गठबंधन और भाजपा के द्वारा कथित घमंडिया गठबंधन जो किया है, उस घमंडिया गठबंधन के लोगों ने चौदह राष्ट्रवादी पत्रकारों का बहिष्कार कर दिया है। उनके शोज में अपने प्रवक्ताओं को वो लोग नहीं भेजेंगे और उनकी रिपोर्टिंग का वो लोग विरोध करेंगे। जगह जगह गोदी मीडिया गो बैक, गोदी मीडिया गो बैक कह करके, और कांग्रेस माइंडेड लोग या सो कॉल्ड घमंडिया गठबंधन वाले लोग पत्रकारों को शुरू से बेइज्जत करते रहते थे।
उसके अलावा मनीष कश्यप पर किसी ने एनएसए लगाया तो किसी ने ईओयू की कार्रवाई की, किसी ने फर्जी मुकदमे में फंसाया। इतना ही नहीं बल्कि कर्नाटक की कांग्रेस की सरकार ने, कर्नाटक में कांग्रेस ने सुधीर चौधरी जैसे राष्ट्रवादी एंकर के ऊपर भी नॉन बेलेबल धाराओं में केस दर्ज कराया है। और इसके पहले भी 2014 के पहले जब देश में कांग्रेस की यूपीए की सरकार थी तो सुधीर चौधरी को तिहाड़ जेल तक भेजा गया था। अब आप लोग कहेंगे कि सुधीर चौधरी, कुछ लोग कहेंगे कि सुधीर चौधरी की हो सकता है गलती हो, तो क्या कारण है कि जब और जहां कांग्रेस की सरकार रहती है वहीं सुधीर चौधरी पर केस दर्ज होता है? और क्या कारण है कि एक तरफा कांग्रेस के तरफ से बैटिंग करने वाले एंटी मोदी चेहरे के पोस्टर बॉय रवीश कुमार, अजीत अंजुम, अभिसार शर्मा पर कोई पुलिसिया कार्रवाई नहीं होती है, सत्ता का दुरुपयोग नहीं होता है, न इन पर ईडी और सीबीआई की छापेमारी होती है, कुछ नहीं होता है। और जो लोग सनातन धर्म की बात करते हैं, हिंदी भाषा की बात करते हैं, ब्रांड बिहार की बात करते हैं, उन पर एनएसए लगा दिया जाता है मनीष कश्यप जैसे पत्रकारों पर। अब पत्रकारों को एकजुट हो जाना चाहिए और सोचना चाहिए कि जिस दिन मनीष कश्यप के घर में आग लग रही थी उस दिन आप लोग साथ नहीं आए, आज सुधीर चौधरी के घर में आग लगी है, एक साथ नहीं होंगे। कभी एक वक्त था जब अर्नब गोस्वामी के लिए जो है वो किस तरह से क्रूरता पुलिस के द्वारा की गई थी, तब भी आप लोग जो है वो नहीं एक साथ हुए थे। आप मुझे सवाल का जवाब दीजिए कि जब मोदी के विरोध में रवीश कुमार बोलते हैं और हमेशा कांग्रेस का गुणगान करते रहते हैं, कांग्रेस से रवीश कुमार के भाई को गोविंदगंज विधानसभा क्षेत्र जो पूर्वी चंपारण बिहार का क्षेत्र है वहां से टिकट भी मिलता है, लेकिन उस रवीश कुमार के ऊपर किसी भी भाजपा की सरकार ने आज तक कोई एक्शन नहीं लिया। आज भी अजीत अंजुम, अभिसार शर्मा, साक्षी जोशी जैसे पत्रकार शान, स्वाभिमान और प्रतिष्ठा के साथ नौकरी कर रहे हैं, लेकिन मनीष कश्यप की प्रतिष्ठा ली गई, मनीष कश्यप को जेल में सड़ाया जा रहा है। हालांकि कोर्ट जल्द ही महागठबंधन सरकार या स्टालिन सरकार की हेकड़ियां निकालेगा, ये हम लोगों को आशा और उम्मीद है। लेकिन इसके अलावा भी अगर हम देखें तो सुधीर चौधरी को कभी जेल भेजा गया तो कभी एफआईआर किया गया, कभी अर्नब गोस्वामी के ऊपर एफआईआर करके उनको बुरी तरह से टॉर्चर करके जेल में ले जाया गया। और आज चौदह पत्रकारों को का बहिष्कार हुआ है। चौदहों का नाम आप लोग जान लीजिए: अदिति त्यागी, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, आनंद नरसिम्हा, अर्नब गोस्वामी, अशोक श्रीवास्तव, चित्रा त्रिपाठी, गौरव सावंत, नविका कुमार, प्राची पराशर, रूबिका लियाकत, शिव अरोर, सुधीर चौधरी, सुशांत सिन्हा जैसे पत्रकारों को सो कॉल्ड घमंडिया गठबंधन के द्वारा बॉयकॉट कर दिया गया है। अब जब आप सब लोग जानते हैं कि अपने देश में लोकतंत्र की ऐसी व्यवस्था है जहां पर ज्यादातर लोगों की संख्या वैसी होती है जो सत्ताधारी दल को वोट नहीं दिए होते हैं, यानी जो छोटे छोटे दल हैं जिनके वोटों का बंटवारा होता है, जो सत्ताधारी दल को वोट नहीं देते हैं, और कुछ लोग होते हैं जो सत्ताधारी दल को वोट दे देते हैं। कहीं कहीं किसी किसी राज्य में तो सत्ताधारी दल को मात्र 35 परसेंट वोट मिलते हैं और उनकी सरकार बन जाती है। ऐसे में ज्यादातर जनसंख्या जो है वो गैर भाजपाई भी अपने भारत में रहती है। और इस तरह से जब ये लोग खुलेआम मुहिम चलाएंगे और पत्रकारों का मान मर्दन करेंगे, पत्रकारों की मानहानि करेंगे, तो क्यों इन पत्रकार, क्या इन पत्रकारों के करियर पर, क्या इन पत्रकारों के नौकरी पर खतरा नहीं मंडराएगा? मंडराएगा। और जब नौकरी पर खतरा मंडराएगा तो पत्रकार बर्बाद होंगे। इसलिए अब वक्त आ गया है जब मनीष कश्यप का साथ इन सारे पत्रकारों को जो मैंने तेरह चौदह नाम लिया है, एकमात्र चित्रा त्रिपाठी ने मनीष कश्यप का समर्थन किया था, बाकी किसी ने नहीं किया था। अब वक्त आ गया है जब मनीष कश्यप का समर्थन सबको करना चाहिए। अब वक्त आ गया है जब सुधीर चौधरी और सारे पत्रकारों का जीतने का बहिष्कार ये घमंडिया गठबंधन वाले लोग कर रहे हैं, उनका बहिष्कार अब हम लोग घमंडिया गठबंधन का बहिष्कार करें और कानून को साथ में लेकर के करें, कानून को हाथ में लेकर के हम बहिष्कार नहीं करें, क्योंकि हम लोग कानून को मानने वाले लोग हैं और कानून ही इनका उपाय करेगा। और इन सब पत्रकारों से मैं अपील करना चाहता हूं कि जब ये लोग खुलेआम आके आपका नाम लेकर के आपका आपका को डिफेम करने की कोशिश करते हैं तो आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और पांच सौ के तहत आप इनको पहले लीगल नोटिस भेजिए और अगर ये लोग आकर के माफी नहीं मांगते हैं तो ये सारे पत्रकार लोगों को, वैसे सारे नेताओं के ऊपर मुकदमा दर्ज कर लेना चाहिए जो पत्रकारों की बदनामी करते हैं। अगर आप मुकदमा दर्ज करिएगा तभी इन इन नेताओं की बिजली गुल होगी, बत्ती गुल होगी। जैसे हमारी बिजली कट गई, वैसे अभी मैं बिहार सरकार में हूं, बिजली का बिल तो कभी नहीं कटता है, बिजली का बिल हमेशा तंग करता है, लेकिन बिजली इसी तरह हम लोगों को तंग करती है। जिस दिन ज्यादा गर्मी होती है उस दिन बिजली गायब हो जाती है। जय हिंद, जय बिहार।